नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात करेंगे ISUZU D-Max के बारे में, जो कि एक ऐसा वाहन है जिसको कि आप मल्टीपर्पज़ यूज के हिसाब से इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपका कोई ऐसा काम है जहाँ पर अगर बिजनेस की बात करें तो आपको कभी सामान वगैरह लेके जाना है या कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम है, वहाँ पर भी आप इन चीज़ों का इस्तेमाल इन गाड़ियों के साथ में कर सकते हैं। पाँच लोगों की बैठने की व्यवस्था होती है गाड़ी के अंदर और फुल्ली कंफर्टेबल आपको ये जो है गाड़ी बी एस सिक्स वेरिएंट के अंदर मिल जाती है। मैं आपको गाड़ी के हर फीचर से रूबरू कराऊंगा, जैसे कि आपको यहाँ पर बड़े सारे इसके टायर मिलते हैं, सोलह इंची के ट्यूबलेस टायर मिलेंगे गाड़ी के अंदर और काफ़ी बेहतरीन कलर के साथ में कंपनी ने अपनी इन गाड़ियों को लॉन्च किया है। सामने की अगर लुक की बात करें दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको ISUZU का जो है लोगो मिलेगा क्रोम फिनिश के साथ में और बड़े सारे इसके अंदर आपको यहाँ पर क्लियर लेंस हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। साथ ही मिलेंगे स्टाइलिश आपको इंडिकेटर और इस तरह की प्रोफाइल आपको यहाँ पर ओवरऑल देखने के लिए मिलती है। बात करते हैं दोस्तों यहाँ की नीचे की, यहाँ पर आपको फॉग लैम्प वगैरह लगाने के लिए वैसे आपको ज़रूरत नहीं है, पर आप लगवाना चाहें मार्केट में तो आफ्टर मार्केट आप यहाँ पर इंस्टॉल करवा सकते हैं, आपको इसकी जगह वगैरह दे दी गई है। तो ओवरऑल दोस्तों गाड़ी दिखती है हमें कुछ इस तरह की। यहाँ पर इसका काफ़ी बोल्ड आपको लुक दिखाई देता है। फ्रंट में आपको बड़ा सारा इसका विंडशील्ड मिलेगा, जहाँ पर आपको दो दो वाइपर मिल जाएंगे वॉशर के साथ में, जिससे कि आपकी विजिबिलिटी तो शानदार होती ही है, साथ ही आपकी गाड़ी का जो लुक है वो यहाँ पर काफ़ी शानदार हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह की गाड़ी है। ओवरऑल साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं हम यहाँ पर। यहाँ पर आपको सोलह इंची के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं गाड़ी के अंदर, स्टील व्हील रिम के साथ में आएंगे, जिसका लुक आपको जो है यहाँ पर सिल्वर कलर का देखने के लिए मिलता है। सामने की साइड में आपको यहाँ पर डुअल विशबोन सस्पेंशन मिलता है, जो कि आपकी राइडिंग को काफ़ी कंफर्टेबल बनाता है। साथ ही यहाँ पर आपको एंटी रोल बार जैसी सुविधा भी मिल जाती है अब नई गाड़ियों के साथ में। दोनों ही साइड में आपको ISUZU D-Max की जो ब्रांडिंग है वो ग्राफिक्स के साथ में मिलती है। और गाड़ी की जो है साइड प्रोफाइल आपको कुछ इस तरह की मिलती है, जहाँ पर आपको पाँच लोगों की बैठने की व्यवस्था होती है, दो आगे और तीन पीछे, जिसको कि हम आगे आपको बताएंगे। एक बड़ा सारा यहाँ पर आपको ओ आर वी एम मिलेगा, जिससे कि आपकी जो है पीछे देखने की जो क्षमता है वो काफ़ी दूर दूर तक बनी रहती है। साथ ही ये जो है आपको यहाँ पर मैनुअल फोल्ड फंक्शन के साथ में आता है। काफ़ी बड़े सारे ओ आर वी एम होने के कारण दोस्तों एक अच्छा फ़ायदा हो जाता है कि लंबी चौड़ी गाड़ी के अंदर काफ़ी दूर दूर तक आप जो है पीछे की साइड में अपने रोड के ऊपर निगाह रख पाते हैं। तो साइड से हमें दिखती है ISUZU कुछ इस तरह की। यहाँ पर अगर हम इसके कलर्स की बात करें तो आपको ये जो है ग्रे कलर के साथ में मिल रही है, एक आती है वाइट कलर के साथ में और एक आती है आपको सिल्वर कलर के साथ में, यानी कि तीन कलर ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। हम गाड़ी की लंबाई चौड़ाई की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार इसकी लंबाई मिलेगी, पाँच हज़ार एक सौ नब्बे मिलीमीटर के आसपास लंबाई मिलती है और इसकी चौड़ाई मिलती है आपको लगभग एक हज़ार आठ सौ साठ मिलीमीटर के आसपास। वहीं आपको एक हज़ार सात सौ अस्सी मिलीमीटर के आसपास यहाँ पर इसकी आपको हाइट मिल जाती है। एक शानदार व्हील बेस के साथ में आती है D Max ISUZU, जहाँ पर आपको तीन हज़ार पचानवे मिलीमीटर के आसपास का शानदार व्हील बेस भी मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरह की गाड़ी की प्रोफाइल है, स्पेसिफिकेशन है। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन की, क्योंकि अब आपको यहाँ पर बी एस सिक्स इंजन मिलता है, तो उससे मैं आपको रूबरू करा देता हूँ। सबसे पहले हम इसके बोनट एरिया को खोल लेते हैं। बोनट को खोलने के लिए हमें यहाँ पर एक लॉक पिन मिलता है, जिससे कि हम इसको खोलेंगे और काफ़ी व्यवस्थित और काफ़ी मतलब एक कहते हैं गाड़ी जिस तरह से बड़ी डील डोल वाली है उसी तरह का आपको यहाँ पर फोर सिलेंडर इंजन मिलता है, जिसके अंदर आपको काफ़ी बेहतरीन पावर मिलेगा 58 किलोवाट के आसपास का। अगर हम एचपी की बात करें तो 78 एचपी के आसपास का पावर मिलता है और 176 एनएम का यहाँ पर आपको टॉर्क मिल जाता है। तो दोस्तों अगर हम माइलेज की बात करें इस गाड़ी के साथ में, तो आपको माइलेज इससे लगभग 14 से 15 तक का मेरे ख्याल से आपको एक ऑप्टिमम अगर आप इसको राइड करते हैं कंडीशंस में, यानी कि पेलोड कंडीशन के हिसाब से, तो आपको इतना माइलेज इस गाड़ी के साथ में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको काफ़ी बेहतरीन 12 वोल्ट के इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस के लिए एक्साइड की बैटरी मिलती है और बी एस सिक्स इंजन है। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, इस गाड़ी के साथ में आपको एक और फ़ायदा हो जाता है, यानी कि बेनिफिट यहाँ पर आपको बी एस सिक्स होने के बावजूद यहाँ पर आपको एड ब्लू जैसी चीज़ को नहीं डालना पड़ता है, क्योंकि इसके अंदर एल एन टी टेक्नोलॉजी यानी कि लीन नॉक्स टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि हमारे बी एस सिक्स के जो पोल्यूशन मानक है वो तो मीट हो ही जाते हैं, साथ ही आपको यहाँ पर एड ब्लू डालने का कोई खर्चा अलग से नहीं करना पड़ता है। अगर ऊपर की बात करें यहाँ पर, तो इसका जो बोनट है ये काफ़ी मजबूत मिलता है, साथ ही आपको इंसुलेशन वगैरह दिया है कंपनी ने। तो ये था इसका बोनट। अब हम चलते हैं दोस्तों गाड़ी के अंदर और अंदर के फीचर से मैं आपको रूबरू करा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के इसके जो है डोर हैंडल्स मिलते हैं। आपको यहाँ पर चाबी लगा करके इसको लॉक वगैरह करने का भी सुविधा मिल जाती है और इसको हम कुछ इस तरह से खोलते हैं। अगर मैं इसको बंद करके बताऊँ दोस्तों तो आपको एक फ़ील आ रहा होगा कि गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी कितनी मजबूत है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह की यहाँ पर आपको साउंड आती है। डोर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इसका डोर मिलता है। पावर विंडो के स्विचेज हैं, ये उसका डोर ओपन करने का है, ये आपको ग्रैब हैंडल मिलता है, पानी की बोतल रख सकते हैं नीचे। मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों, एक खास बात कि D Max के अंदर आपको म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलता है अंदर गाड़ी के अंदर, लेकिन कंपनी ने आपको यहाँ पर जो है चारों ही डोर के ऊपर म्यूजिक सिस्टम को यानी कि चलाने के लिए स्पीकर वगैरह जैसी चीज़ों को प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप अपनी इच्छा के अनुसार कोई सा भी म्यूजिक सिस्टम लगाना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं, आपको स्पीकर अलग से लगाने नहीं पड़ेंगे। और ISUZU जो है हमें कुछ अंदर से इस प्रकार की दिखाई देती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी सीट की। यहाँ पर आपको सिक्स वे डायरेक्शन मिल जाते हैं सीट के अंदर, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में ये सीट्स मिलेंगी, आगे पीछे कर सकते हैं, हाइट को भी एडजस्ट आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो आप काफ़ी कंफर्टेबल आपको यहाँ पर गाड़ी के अंदर तमाम सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर अंदर की बात करें दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में आने वाली ये जो सीट है यहाँ पर आपको फिक्स टाइप के हेडरेस्ट वगैरह मिलेंगे। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ गाड़ी के अंदर, आपको बताना चाहता हूँ कुछ इस तरह का आपको ISUZU D-MAX का स्टीयरिंग मिलता है, जहाँ पर आपको ISUZU की ब्रांडिंग मिलेगी क्रोम फिनिश के साथ में। और ये जो स्टीयरिंग है दोस्तों आपको यहाँ पर पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। साथ ही दोस्तों आपको एक और सुविधा मिलती है यहाँ पर कि आपकी इसके जो स्टीयरिंग है इसको आप जो है टिल्ट भी कर सकते हैं, आपको मतलब कि आप अपनी बॉडी के अनुसार इसको टिल्ट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पर इसका एक फंक्शन मिल जाता है टिल्ट करने का। साथ ही आपको लेफ्ट में मिलेंगे वाइपर के कंट्रोल लीवर और राइट में मिल जाता है आपको यहाँ पर इसका लाइट्स के कंट्रोल वाला लीवर। चलिए इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को हम थोड़ा सा ऑन करके दिखाते हैं आपको। कुछ इस तरह का आपको तमाम सारी इन्फॉर्मेशन शो करने वाला इसके अंदर एक स्टाइलिश इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जहाँ पर आपको लेफ्ट में मिलेगा आरपीएम मीटर, राइट में मिलता है आपको स्पीडोमीटर। साथ ही बीच में आपको डिजिटली रूप से तमाम सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि फ्यूल गेज है, टेम्परेचर है, ट्रिप मीटर है, आपको यहाँ पर ट्रिप मीटर वगैरह मिल जाता है, ओडोमीटर मिल जाता है। इवन आपको यहाँ पर टाइम वगैरह शो करने के लिए भी तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। तो दोस्तों ये था इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, काफ़ी स्टाइलिश। बात करते हैं इसके सेंटर की। यहाँ पर आपको म्यूजिक सिस्टम लगाने के लिए स्लॉट मिल जाते हैं, जहाँ पर यहाँ पे आप म्यूजिक सिस्टम लगाएंगे, एसी वगैरह आपको मिल ही जाता है गाड़ी के अंदर। यहाँ पर आपको मैनुअल एसी मिलता है दोस्तों, जिसके नॉब कुछ आपको इस तरह के मिलते हैं। और ये है इसका गियर शिफ्ट लीवर, जो कि 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है ISUZU D-Max। और काफ़ी स्टाइलिश इसका जो है गियर नॉब है, ब्लैक कलर के साथ में मिलेगा। साथ ही आपको यहाँ पर जो है सिगरेट सिगरेट लाइटर है, मोबाइल चार्जिंग वगैरह है, ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं।
मोबाइल चार्जिंग
यहाँ पर भी आपको कुछ स्पेस मिलता है जहाँ पर आप अपना कुछ मोबाइल वगैरह ऐसी छोटी मोटी चीज़ों को रख सकते हैं। बात करेंगे अगर इधर की, यहाँ पर आपको कप होल्डर्स मिलते हैं दो दो, और यहाँ पर आपको जो है कुछ ये मिल जाता है बीच में, ये तो कुछ नहीं है, ये स्विच वगैरह लगाने के लिए कुछ मिलता है एडिशनल, अगर आप लगाना चाहें तो वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं।
स्विच लगाने के लिए हाँ एडिशनल
ये पार्किंग ब्रेक लीवर हो गया। साथ ही आपको यहाँ पर आर्म रेस्ट जैसी सुविधा भी मिल जाती है।
आर्म रेस्ट
इसके नीचे आपको सामान भी रख सकते हैं।
विद कंसोल के साथ।
फुल फैसिलिटी नहीं है, लेकिन काफ़ी बड़ा सारा आपको जो है ये आर्म रेस्ट मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो थी यूटिलिटी स्पेस। अब बात करते हैं हम सामने की। यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा सारा और काफ़ी ब्रॉड जो है इसका डैशबोर्ड मिलता है। यहाँ पर आपको लॉकेबल जो है ग्लव बॉक्स मिल जाता है नीचे की साइड में, और ऊपर में भी आपको जो है हम्म okay
Documentation, mobile charging socket, cup holders, AC vent के नियर बाय एसी वेंट, जिसमें आपको क्या है कि कुछ भी आपका बेवरेजेस हैं तो एसी के अकॉर्डिंग आपका कूल्ड रहेगा।
ओके ओके
तो ये आपका बड़ा कंफर्टेबल रहता है कि एसी के वेंट आपको डॉक्यूमेंटेशन के लिए आप यहाँ पर रख देते हैं तो आपका पूरा लुक जो आएगा बड़ा शानदार है।
हम्म इसमें लॉक नहीं कर सकते सर, है ना?
नहीं, इसमें लॉकिंग की सुविधा उपलब्ध नहीं है।
लॉकिंग की सुविधा नहीं है। तो दोस्तों इस तरह की आपको यहाँ पर सुविधाएं मिल जाती हैं, सर ने हमें बताया जैसे कि। और अगर ऊपर की बात करें दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको सनवाइज़र मिल जाता है ड्राइवर के लिए भी और साइड में को पैसेंजर के लिए भी। तो इस तरह की सुविधाओं से लैस है हमारा जो है ISUZU D-Max। और सीट्स वगैरह आपको मिलती हैं यहाँ पर फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में। ओवरऑल दोस्तों गाड़ी के अंदर आपको लेग स्पेस वगैरह यहाँ पर काफ़ी सारा मिल जाता है, आप देख सकते हैं, यानी कि को पैसेंजर के लिए भी और यहाँ पर भी आपको लेग स्पेस की कोई कमी नहीं है। आप देख सकते हैं मैं काफ़ी फैल फूल करके यहाँ पे बैठा हुआ हूँ। तो दोस्तों ये तो था इसका फ्रंट लुक। अब हम चलेंगे पीछे की साइड में, और पीछे की जो हिस्सा है जहाँ पर आपको क्या स्पेस मिलता है उससे भी मैं आपको रूबरू करा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरह का था इसका फ्रंट लुक। अब हम पीछे के डोर को भी ओपन कर लेते हैं यहाँ से, और यहाँ पर भी आपको उसी तरह का हैंडल मिलेगा और ग्लास आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, नीट एंड क्लीन। और यहाँ पर सर आप बैठ के बताइए ज़रा, यहाँ से वहाँ तक हमें कितना स्पेस की मतलब एक अनुभूति हो जाएगी। देखिए सर, देखिए दोस्तों एक व्यक्ति वहाँ बैठे हुए हैं, सिर्फ एक व्यक्ति वहाँ बैठे हैं, और आप देख सकते हैं सीट के ऊपर यहाँ पर कितना सारा स्पेस हमें दिखाई दे रहा है। यानी कि यहाँ पर मेरे ख्याल से तीन आदमी बड़े तो बैठ ही सकते हैं, अगर बच्चे बैठेंगे तो चार भी बैठ सकते हैं मेरे ख्याल से। अगर आपके परिवार में छोटे छोटे पतले स्लिम बच्चे हैं तो वो यहाँ पे चार भी बैठ सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह का यहाँ पर आपको स्पेस मिलता है। साथ ही आप लेग स्पेस भी देख लीजिए सर के, यहाँ पर लेग स्पेस काफ़ी ठीक ठाक है और यहाँ पर आपको हेडरूम भी शानदार मिल रहा है। पीछे की साइड में एक ग्लास भी मिलता है जिससे कि आपकी रोशनी है और इस तरह की चीज़ों का यहाँ पर आपको आनंद मिल पाता है। साथ ही आपको हुक मिल जाते हैं, हुक के साथ में ग्रैब हैंडल मिलेगा। अगर आपको कोट वगैरह टांगना है तो वो चीज़ों को आप यहाँ पर टांग सकते हैं। गाड़ी का ओवरऑल जो व्यू है कुछ इस तरह का है दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। अगर हम पीछे से बैठ के देखते हैं तो गाड़ी हमें कुछ इस तरह की यहाँ पर दिखाई देती है, आप देख सकते हैं दोस्तों।
तो ये तो था दोस्तों इसके केबिन का एरिया। अब मैं इसके पीछे के जो कार्गो एरिया है उससे भी आपको रूबरू करा देता हूँ। एक बेहतरीन बॉडी और एक स्टील मटेरियल के साथ में ISUZU S Cab का निर्माण किया गया है। ये दो तरह के वेरिएंट्स में आती है, एक इसका हाई राइड वेरिएंट होता है जो कि हमारे सामने है, और एक आता है इसका स्टैंडर्ड वेरिएंट जिसके बारे में हम किसी अन्य समय पर बात करेंगे। तो दोस्तों पीछे से हमें S Cab कुछ इस तरह की दिखाई देती है, जहाँ पर आपको पाँच बाई पाँच फीट का यानी कि आपको स्क्वायर में जो है यहाँ पर एक कार्गो बॉडी एरिया मिल जाता है, जिससे कि आपको कभी कोई सामान वगैरह लेके जाना है आउटिंग के हिसाब से तो वो आप यहाँ पर लेके जा सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं पीछे की साइड में आपको एक हाई माउंट इसका स्टॉप लाइट भी मिलेगा और पीछे से गाड़ी जो है आपको कुछ इस तरह की ओवरऑल दिखाई देती है। साथ ही आपको यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलते हैं, जिससे कि आप अपनी गाड़ी को जो है रिवर्स वगैरह करें तो आपको मतलब काफ़ी सहूलियत हो जाती है। एक सेफ्टी के हिसाब से यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर हम पीछे की बात करें दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको इसके अंदर स्पेयर व्हील मिलता है जो कि इस तरह से माउंटेड किया गया है। पीछे आपको मिलेगा यहाँ पर semi elliptical leaf spring suspension और लैडर टाइप चेसिस फ्रेम के ऊपर गाड़ी का निर्माण किया गया है दोस्तों, जिससे कि काफ़ी मजबूती आपकी गाड़ी की सालों साल बनी रहती है। अब मैं आपको एक और फीचर बता देना चाहता हूँ दोस्तों, जिस तरह के अगर आप इसके इसके इस डाले को अगर खोलते हैं यहाँ पर, तो आपको ये जो स्पेस मिल रहा था पाँच बाई पाँच का, ये यहाँ पर एक्सटेंड होकर के लगभग छः फीट के आसपास की लंबाई वाला स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो एक काफ़ी स्पेशियस जगह मिलती है आपको ISUZU D-Max के अंदर। तो यही थी दोस्तों इस सब गाड़ी के बारे में जानकारी। अब मैं सर से इसके बारे में पूछ लेता हूं कि गाड़ी के On Road Price क्या है, साथ ही नई गाड़ी के साथ में हमें माइलेज कितना मिलेगा एक्चुअल में। तो On Road Price है इंदौर शहर में, आप वो भी बता दीजिएगा। सबसे पहले मैं शेखर सर का इंट्रो करा देता हूं दोस्तों आपको। शेखर सर जो है यहाँ पर ISUZU D-Max का जो शोरूम है पटवा ISUZU, जो कि विजयनगर पर ये यहाँ पर सेल्स हेड है, तो इनसे हम जानकारी ले लेते हैं। सर इसके On Road Price कितने पड़ेंगे हमें इंदौर शहर में?
इसकी इंदौर शहर में इसकी प्राइसिंग जो रहेगी वो बारह लाख तिरालीस हज़ार रुपये की ऑन रोड कीमत है।
बारह लाख तियालीस हज़ार रुपये on road price है ये।
तिरालीस हज़ार, forty three thousand on road कीमत है, जो इस टाइप की गाड़ी के अंदर सबसे एक तरह से कहा जाए तो बहुत कम प्राइसिंग है। उसके अलावा इस गाड़ी की ये सबसे अच्छी खास बात है कि इसका जो इंजन की जो टेस्टेड करा हुआ है वो चालीस लाख किलोमीटर टेस्टेड करा हुआ है ना, काफ़ी लॉन्ग लाइफ इंजन है जो अभी टेस्ट करा हुआ इंजन है जो काफ़ी ज़्यादा पुराना है।
ओके, चालीस लाख किलोमीटर तक इसको टेस्ट किया गया है। ओके।
और ISUZU का ISUZU कंपनी जो है वो हंड्रेड ईयर ओल्ड कंपनी है, जो काफ़ी ज़्यादा पुरानी कंपनी है। जो आपने कई मॉडल्स भी देखे होंगे, एम्बेसडर के अंदर इसी का इसी कंपनी का इंजन लगता है।
ओके। ओके।
और उसके बाद में आपको जो टवेरा गाड़ी आती थी उस गाड़ी के अंदर भी इसी कंपनी का इंजन यूज़ किया हुआ है। और स्वराज माजदा जो है वो भी इसी के अंदर, होंडा की कंपनी आती तो कई कंपनियों के इसके अंदर।
तो सर अब फाइनली अगर हम इसके माइलेज की बात करें तो अब हमको नई गाड़ियों से कितना माइलेज मिल जाएगा लगभग?
माइलेज इसका आपको मिलेगा बारह से तेरह का एवरेज आपको इसके अंदर मिलेगा ऑन रोड।
मैंने पंद्रह से सोलह बोला है तो उतना भी मिल पाएगा क्या?
लग बिल्कुल बिल्कुल लगभग लगभग वो कंडीशन ऑफ रोड।
ठीक है, अगर दोस्तों आप बेहतर कंडीशन में चलाएंगे तो आपको मैक्सिमम माइलेज लगभग पंद्रह तक का भी मिल पाएगा, लेकिन अगर आप सिटी राइड करेंगे तो आपको बारह से तेरह का माइलेज आसानी से मिल जाएगा।
बिल्कुल बारह से तेरह तक आपका एवरेज।
तो दोस्तों इस वीडियो को करता हूँ मैं यहीं समाप्त। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में। अगर आप मुझे इंदौर के आसपास से देख रहे हैं तो आप ISUZU पटवा, जो कि इंदौर में विजयनगर के पास इनका शोरूम है, वहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। शेखर सर आपको यहाँ पर मिल ही जाएंगे। और दोस्तों अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर अगर आए हैं इस वीडियो को देखने के लिए तो आपसे एक निवेदन है कि आप Usha Ki Kiran जो चैनल है इसे आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना, फिर मिलूँगा। जय हिंद, जय भारत।